नमस्कार दोस्तों, मैं आचार्य Arun Kumar Dixit स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel Bhavya Jyotish में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे आयु को निर्धारित करने वाले अंगों के बारे में तथा दीर्घ आयु योग के बारे में। किसी भी जातक या जातिका की लंबी आयु होगी या नहीं होगी, इसका निर्धारण किस प्रकार से किया जा सकता है। देखिएगा, सबसे पहले हम आयु निर्धारित करने वाले अंगों के बारे में देखते हैं। देखिएगा, आयु निर्धारित करने वाले अंग, सबसे पहले लग्न तथा लग्नेश। यह होता है लग्न भाव अर्थात पहला भाव, और जो राशि लग्न भाव में हो उसका स्वामी ग्रह कहलाता है लग्नेश। लग्न तथा लग्नेश किसी जातक या जातिका के स्वयं के बारे में, उसके देह अर्थात शरीर के बारे में बताते हैं। उसके बाद आगे बात करते हैं अष्टम भाव तथा अष्टमेश। यह होता है कुंडली का अष्टम भाव अर्थात आठवां भाव, और जो राशि अष्टम भाव में हो उसका स्वामी ग्रह कहलाता है अष्टमेश। और आठवें भाव से किसी भी जातक या जातिका की आयु को देखा जाता है। आठवां भाव आयु के बारे में बताता है। उसके बाद आगे बात करते हैं तृतीय भाव तथा तृतीयेश। यह होता है कुंडली का तृतीय भाव अर्थात तीसरा भाव, और जो राशि तृतीय भाव में हो उसका स्वामी ग्रह कहलाता है तृतीयेश। अब यहां पर बात करते हैं कि तीसरा भाव तथा तृतीयेश क्यों। देखिएगा, हमें सबसे पहले आठवें भाव पर वापिस आना होगा, क्योंकि आयु को बताता है आठवां भाव, और ज्योतिष के भावात भावम नियम के अनुसार जिस भाव संख्या से जिस फल को हमें देखना हो उससे उतनी ही संख्या आगे वाला भाव भी हमें उसी फल के बारे में बताता है। और हमने आठवें भाव से आयु को देखा तो आठवें से आठवां भाव पड़ेगा, वह पड़ेगा तीसरा भाव। देखिएगा, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो हमें तीसरा भाव भी आयु के बारे में बताता है। इसीलिए हमने यहां पर तृतीय भाव और तृतीय को लिया है। उसके बाद आगे बात करते हैं आयु कारक शनि। देखिए, ज्योतिष में शनि महाराज को आयु कारक माना जाता है। तो यहां पर हमारे सामने आयु को निर्धारित करने वाले चार मुख्य अंग हुए। कौन कौन से? लग्न तथा लग्नेश, अष्टम भाव तथा अष्टमेश, तृतीय भाव तथा तृतीयेश और आयु कारक शनि।
यहां पर हमें लग्न तथा लग्नेश को विशेष रूप से देखना चाहिए, क्योंकि लग्न तथा लग्नेश किसी भी जातक या जातिका के स्वयं के बारे में, उसके शरीर के बारे में बताते हैं और यह जितने भी बली तथा शुभ स्थिति में होंगे उतना ही व्यक्ति का शरीर अच्छा पाया जाता है। और उसके बाद में जो हमने ये चार महत्वपूर्ण अंग देखे हैं, अगर यह महत्वपूर्ण अंग शुभता में हो, बली स्थिति में हो, तो कहा जा सकता है किसी भी जातक या जातिका की लंबी आयु हो सकती है, क्योंकि आयु को निर्धारित करने वाले अंग बली स्थिति में है तो व्यक्ति की आयु भी अच्छी हो सकती है। यहां पर हमें इन अंगों की स्थिति को देखना चाहिए तथा उस पर अन्य प्रभाव को भी देखना चाहिए, क्योंकि शुभ प्रभाव आयु को बढ़ाता है, अशुभ प्रभाव आयु को कम करता है। उसी प्रकार से हमें तुलनात्मक अध्ययन करना चाहिए। यहां पर हमने आपको आयु को निर्धारित करने वाले पहले तो अंग बताए, क्योंकि किसी भी जातक या जातिका की आयु को देखना हो तो हमें कौन-कौन सी अंग को देखना चाहिए। उसके बाद में फिर उनकी स्थिति को देखना चाहिए और बली स्थिति व्यक्ति की आयु को बढ़ाते हैं। वहीं पर अगर स्थिति निर्बल है, अशुभता में है, तो आयु में कमी लेके आते हैं। यहां पर शुभता तथा बली स्थिति का मतलब यह है कि अगर मान लीजिए हमें किसी भाव या ग्रह की बली स्थिति को देखना हो तो हमें देखना होता है कि भाव के अंदर कोई शुभ ग्रह बैठा हो या फिर भाव का स्वामी बैठा हो या फिर भाव का स्वामी अपनी दृष्टि देता हो या फिर भाव शुभ कर्तरी में हो। अर्थात जैसे कि हमें लगन के बारे में बात करनी है तो लगन के दोनों तरफ शुभ ग्रह बैठे हो तो यह शुभ कर्तरी होती है। और लगन का स्वामी अगर लगन में बैठ जाए, शुभ ग्रह दृष्टि करे तो लग्न या फिर कोई भी भाव जिसका हम निर्धारण कर रहे हैं अगर उस पर इस प्रकार का प्रभाव होगा तो उसकी बली स्थिति मानी जाती है। उसके बाद में ग्रह अगर स्वराशि हो, उच्च राशि हो, मित्र राशि हो, शुभ ग्रह के साथ बैठा हो, शुभ प्रभाव में हो, शुभ कर्तरी में हो तो ग्रह बली माना जाता है। वहीं पर अशुभ ग्रह का प्रभाव बल को कम करता है। हमें इस चीज को देखना चाहिए और उसके बाद ही हमें तुलनात्मक अध्ययन के बाद आयु को निर्धारित करना चाहिए। यहां पर यह ज्योतिष पे केवल एक छोटी सी चर्चा थी, हमने केवल आपको यहां पर आयु को निर्धारित करने वाले अंगों के बारे में बताया, उनकी शुभता के बारे में बताया कि शुभता होगी तो व्यक्ति जितनी ज्यादा शुभता होगी उतनी ही ज्यादा अच्छी आयु व्यक्ति को मिल सकती है। तो आयु के बारे में अभी हम अन्य वीडियो भी बनाएंगे। तो आशा करता हूं कि दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल Bhavya Jyotish को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।